बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आबिदा आतिफ और मैं अपनी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली को अपने YouTube channel Kids and Kitchen में खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार मटर मुर्गी के सालन की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये सालन बहुत मज़े का बनेगा और बहुत जल्दी भी बन जाएगा। मैं आपको बहुत आसान तरीके से ये बनाना सिखाऊंगी। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम बहन भाइयों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन रहे हैं और मेरी वीडियोस को भी पसंद करते हैं। इसके साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब हम अपनी रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो दरमियाने साइज़ के प्याज ले लिए हैं जिनको मैंने बारीक लंबाई में काट लिया है। सात से आठ जवे लहसुन के लिए हैं और एक इंच का टुकड़ा अदरक का जिसको मैंने मोटा मोटा काट लिया है ताकि जब हम इसको ग्राइंड करें तो ये आसानी से ग्राइंड हो जाए। दो टमाटर लिए हैं जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है। चार अदद हरी मिर्चें ले ली हैं और इनको भी मैंने दरमियान से कट कर लिया है। इसके अलावा यहाँ पर डेढ़ खाने का चम्मच मैं नमक ले रही हूँ, दो खाने के चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक खाने का चम्मच हल्दी और डेढ़ खाने का चम्मच पिसा हुआ खुश्क धनिया। नमक मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा किलो यहाँ पर मैंने मटर ले लिए हैं और आधा किलो ही मैं chicken ले रही हूँ। आधा कप ही इसमें कुकिंग ऑयल जाएगा। तो ये तो थे इंग्रेडिएंट्स और अब चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बर्तन में कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। ऑयल डालने के बाद अब हम इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। जब कुकिंग ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए तो हम इसमें प्याज शामिल कर देंगे। प्याज को हम यहाँ पर लाइट गोल्डन कलर का होने देंगे। जब तक प्याज लाइट गोल्डन कलर का होता है हम दूसरी तरफ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर का पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के बाद हम इसको साइड पर रख देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो प्याज है वो लाइट गोल्डन कलर का हो गया है। तो इस पॉइंट पर मैं इसमें chicken शामिल कर रही हूँ और chicken को अब मैं यहाँ पर इतना फ्राई करूँगी कि इसका जो कलर है वो चेंज हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि chicken का कलर चेंज हो गया है। अब इस पॉइंट पर जो पेस्ट हमने तैयार किया था वो हम इसमें शामिल कर देंगे और इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर नमक, मिर्च, हल्दी और खुश्क धनिया पाउडर शामिल कर रही हूँ। अब इन तमाम चीज़ों को भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद अब हम इसके अंदर मटर शामिल कर देंगे और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अब मैं इसको ढककर हल्की आग पर इतना पकाऊंगी कि जो मसाले हैं उनकी भुनाई हो जाए और chicken और मटर अच्छे से गल जाएं। मिलते हैं थोड़ी देर के बाद।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि chicken और मटर अच्छे से गल चुके हैं, मसाले की भुनाई हो चुकी है। तो chicken को गलाते हुए मैंने इसमें पानी शामिल नहीं किया था, chicken अपने ही पानी में गला है। इस पॉइंट पर अब मैं इसके अंदर इतना पानी शामिल कर दूंगी जितना मुझे इसमें शोरबा चाहिए। आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। इसके बाद अब मैं इसको इतना पकाऊंगी कि शोरबा गाढ़ा हो जाए। इस पॉइंट पर मैं इसको ढककर हल्की आग पर रख दूंगी। तो मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शोरबा बहुत अच्छा सा पक चुका है और अब हमारा जो सालन है वो तैयार है। तो इस पॉइंट पर मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया छिड़क दूंगी और इसको भी एक बार मिक्स कर लूँगी और इसको मैं अपनी सर्विंग प्लेट पर निकाल लूँगी। जी तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपको मेरी आज की मज़ेदार सी मटर मुर्गी के सालन की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। मैंने आज की जो रेसिपी है बहुत ही आसान और सादा तरीके से आपको बनानी सिखाई है ताकि हर कोई इसको आराम से अपने घर में बना सके और बड़े बुज़ुर्ग जो मसाला जात से परहेज़ करते हैं वो भी इसको आराम से खा सकें। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो आपने इसको लाइक करना है, शेयर करना है और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी नई आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी आप तक पहुंच सके। तो मिलेंगे एक और आसान सी और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।